एक बार आप सभी का फिर से स्वागत है excellent institute of computer education के यूट्यूब चैनल में। आज हम Wordpad की चौथी क्लास लेकर आए हैं। तो पिछली क्लासेस देखने के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और सभी लोग चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबाएं। बेल आइकन आप दबाएंगे तो आपको नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाएगा। जैसे ही हम कोई क्लास लाएं तो आप तक आसानी से पहुंच जाएगी। तो बेल आइकन जरूर आप लोग दबाएं। बेल आइकन अगर आप लोग दबाएंगे तो आपके पास नोटिफिकेशन तुरंत पहुंचेगा। हम कोई भी क्लास लाएंगे तो आप तक आसानी से पहुंच जाएगी। तो सभी लोग चैनल को सपोर्ट ज़रूर करें। तो अब हम चलते हैं अपनी क्लास में, देखते हैं। आज हम आपको बताएंगे कि Alignment कितने प्रकार के हैं। तो Alignment आपके चार प्रकार के होते हैं। सबसे पहले आपका लेफ्ट होगा, सेंटर होगा, राइट Alignment होगा, जस्टिफाई होगा। तो Alignment का मतलब क्या होता है कि जो Paragraph है आपका वो सेट करेंगे आप पेज पे। तो सबसे पहले हम Paragraph को क्या कर लेते हैं, सेलेक्ट कर लेते हैं। अगर आप लेफ्ट Alignment करेंगे तो आप देखेंगे Paragraph आपका लेफ्ट Alignment है। सेंटर करेंगे तो आपका बीचों बीच में हो जाएगा। और अगर आप राइट Alignment करेंगे तो आपका देख सकते हैं कि राइट Alignment है Paragraph. और एक होता है आपका जस्टिफाई। जस्टिफाई का मतलब होता है कि आपकी जो ये लाइनें इधर हैं कम ज़्यादा हैं तो इनको भी बराबर करने के लिए जस्टिफाई का यूज करते हैं। जैसे कि हमने जस्टिफाई किया तो आप देख सकते हैं दोनों तरफ की लाइनें बिल्कुल बराबर हो गई हैं। तो एक बार हम पुनः बताएंगे, आपका लेफ्ट Alignment करने से सेलेक्ट किया गया टेक्स्ट पेज के लेफ्ट ओर आ जाता है, देख सकते हैं बाईं ओर यानी आ गया है। और अगर आप सेंटर कर लेते हैं तो सेलेक्ट किए गए Paragraph को बीचों बीच में कर सकते हैं। और अगर आप राइट Alignment करेंगे तो सेलेक्ट किए गए Paragraph को राइट साइड कर सकते हैं, यानी कि दाईं ओर कर सकते हैं। और जो आपका जस्टिफाई होता है उससे क्या होता है कि सेलेक्ट किए गए Paragraph में दोनों तरफ की लाइनें हम बराबर कर सकते हैं। जैसे कि हमने कर दिया जस्टिफाई, तो आप देख सकते हैं पेज के जो लाइनें लिखी हैं पेज पर वो दोनों तरफ बराबर हो गई हैं। अब हम आपको बताएंगे कि जैसे कि हमने आपका ये लेफ्ट Alignment कर दिया तो इसकी शॉर्ट की क्या होती है, कंट्रोल एल, और सेंटर Alignment की कंट्रोल ई, राइट Alignment की कंट्रोल are होती है।
और जस्टिफाई की होती है कंट्रोल जे। तो यानी एक बार फिर से बताएंगे कि जो लेफ्ट Alignment की शॉर्ट की होती है कंट्रोल प्लस एल होती है, सेंटर Alignment की कंट्रोल प्लस ई होती है, राइट Alignment की कंट्रोल प्लस are होती है और जस्टिफाई की होती है कंट्रोल प्लस जे। तो आप सभी को समझ में आ गया होगा Alignment. और एक लास्ट ऑप्शन इस Paragraph भाग का लिखा है, Paragraph ही नाम इसका है। तो इस पर क्या होता है, तो आप देख सकते हैं इस पर हमने खोला कि एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो गया है। आप देख सकते हैं इस पर हम देखते हैं, हमने इस पर क्लिक किया तो आप देख सकते हैं एक हमारे सामने पेज आ गया है, यानी कि एक बॉक्स आया है। तो इसमें क्या हुआ, तो इसमें इंडेंट लिखे हैं, आपके स्पेसिंग लिखी है, Alignment लिखे हैं। तो यानी जो चीज़ आपने अलग अलग किया यहाँ पे एक साथ में मिल जाएगा आपको। तो ये आप हमें बताने की शायद आवश्यकता ना, क्योंकि हम ये अभी अभी बिल्कुल बताए हैं। तो आप सभी लोग देख सकते हैं। और क्लास कैसी लगी आपको कमेंट करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबाएं और शेयर भी करें क्लास को। और आप सभी से अपेक्षा की लाइक कमेंट शेयर जरूर करेंगे आप सभी लोग। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।